Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सोल्डर डाउन करने का फॉर्मूला देखने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं अभी तक सिंपल blouse और बाकी का सारा कुछ सिंपल सिंपल बता रही थी कि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो, ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रही थी, ना ही कोई फॉर्मूला बता रही थी, सीधे से कटिंग बता रही थी जिससे कि आप लोग बिगनर्स हो तो कटिंग करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन अब हम लोग सीख चुके हैं काफ़ी कुछ, तो हम लोग अब फॉर्मूला भी देखते चलेंगे जिससे कि हम लोग blouse बिल्कुल परफेक्ट बना पाएँ। तो यहाँ पे मैंने एक क्लास तो फॉर्मूला की आप लोगों के साथ में शेयर कर चुकी हूँ और ये हमारी दूसरी क्लास है फॉर्मूला की। तो ये सोल्डर डाउन करने का फॉर्मूला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे थ्योरी पढ़ के बता देती हूँ। तो अगर आप कॉपी बना रहे हो, जैसे कि पहली क्लास की बनाए होंगे तो सेकंड क्लास की भी बना लेना, और आगे भी ऐसे ही काफ़ी फॉर्मूला आपके पास आने वाले हैं, तो आप सारे फॉर्मूला नोट करते चलिएगा कॉपी में, ठीक है। तो इस तरह से ऊपर हेडिंग मैंने डाला है सोल्डर डाउन स्लोप फार्मूला। तो मतलब डाउन को हम लोग स्लोप भी कहते हैं, शोल्डर स्लोप फार्मूला भी बोल सकते हैं या फिर शोल्डर डाउन फार्मूला बोल सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने लिखा है शोल्डर डाउन का मतलब है कि शोल्डर को तिरछा लेना, डाउन करना, लेकिन हमें शोल्डर किस साइड से कितना डाउन करना है यह हमें सीधे बॉडी से नहीं नाप लेते हैं। इसके लिए आपको किसी स्लोप, स्केल या फॉर्मूले की ज़रूरत होती है। जैसे कि यहाँ पे हम लोग अपना शोल्डर डाउन करेंगे ले, तो यहाँ पे हमें बॉडी से नाप नहीं लेना है, ठीक है। बॉडी से नाप लेके हम अपने शोल्डर को डाउन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना होगा, या फिर आपको किसी स्लोप स्केल आती है या फिर आप वो खरीदो, तो वो तो कोई खरीद नहीं सकता है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो आज हम शोल्डर डाउन करने का फॉर्मूला सीखेंगे। Shoulder down perfect arm hole fitting के लिए ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन प्रोफेशनल तरीके से परफेक्ट फिटिंग के लिए परफेक्ट शोल्डर डाउन भी ज़रूरी है। जैसे हाफ इंच, एक इंच या डेढ़ इंच। तो हम ये कहाँ पे किस मतलब किस साइज में आधा इंच डाउन करेंगे, किस साइज में एक इंच डाउन करेंगे और किस साइज में हम डेढ़ इंच डाउन करेंगे, ठीक है। blouse के अलग अलग साइज के हिसाब से हम शोल्डर डाउन किया जाता है। यानी कि ये जैसे हमने यहाँ पे हाफ इंच, एक इंच, डेढ़ इंच ये लिख के रखा हुआ है, तो ये हमें अपने blouse के साइज के अकॉर्डिंग डाउन करना है। तो आगे मैं आपको फार्मूला में सारा कुछ समझा दूंगी। तो चलिए हम लोग अब यहाँ पे इसका शोल्डर का फॉर्मूला देख लेते हैं। और यहाँ पे मैंने ड्राफ्ट भी बना के रखा है जिससे आपको समझने में आसानी रहेगा, ठीक है। इधर साइड मैंने लिखा है शोल्डर डाउन, डाउन यानी कि shoulder slope, shoulder down formula. अब इसके बाद यहाँ पे देखो, ये मैंने जो ड्रा बनाया है इसको मैं आपको समझा देती हूँ अच्छे से। या जैसे ही पूरा blouse हमारा होता है इस तरह से कटिंग होती है, ठीक है। अब सारा blouse तो हम नाप कर लेते हैं, कटिंग कर लेते हैं, लेकिन शोल्डर डाउन करने में हम लोग ध्यान नहीं देते हैं कि चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही शोल्डर बना देंगे, चलो हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है, हमें शोल्डर ज़रूर डाउन करना है। अगर आप शोल्डर डाउन कर दोगे तो आपके blouse में अच्छी फिटिंग आ जाएगी और अच्छी फिनिशिंग आएगी। जब आपके blouse में अच्छी फिटिंग आएगी तो आपके कस्टमर को भी लगेगा कि नहीं, हमारे blouse में कुछ खास किया गया है, जिससे कि आपके कस्टमर आपके पास ही आएंगे blouse बनवाने के लिए। तो अब हम यहाँ पे शोल्डर कैसे डाउन करते हैं, तो ये देखो, ये हमारा गला है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें दो तरह से शोल्डर डाउन करना होता है। देखो जैसे कि यहाँ पे एक तो हमें ऐसे ही नॉर्मल हम blouse कट करते हैं तो उसी तरह से हम शोल्डर डाउन कर लेंगे। जैसे कि इधर साइड से हमने हाफ इंच, अगर आप गला लेंथ में ले रहे हो बैक पार्ट का, जैसे कि मैंने बहुत सारे blouse में बताया, अगर गला लेंथ में ले रहे हो बैक पार्ट का तो फिर आपको क्या करना है, गले की साइड से हाफ इंच इस तरह से डाउन करना है। इधर हमारा हाफ इंच जाएगा और इधर पूरा कपड़ा रहेगा। अगर आपका गला बैक पार्ट का जैसे कॉलर वाला blouse बना रहे हो तो फिर आपको यहाँ पे इधर साइड से हाफ इंच डाउन करना है इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, हमारे दो तरह से शोल्डर डाउन करने का तरीका। एक तो हम शोल्डर को गले की साइड से डाउन करते हैं और दूसरा आर्म होल की साइड से डाउन करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा हम क्या करते हैं, जैसे कि अब यहाँ पे हमें डेढ़ इंच, एक इंच, हाफ इंच कैसे डाउन करना, तो ये आगे मैं फार्मूला लिख के रखी हूँ, ये सारा कुछ बताऊंगी। और यहाँ पे एक चीज़ और आपको क्लियर कर दूँ, जैसे कि जब भी आपको डेढ़ इंच यहाँ पे डाउन करना होता है, जब फॉर्मूला में निकल के आएगा ना तो डेढ़ इंच हमें यहाँ पे डाउन करना होगा। तो चलो मैं इसको पहले फार्मूला दिखा देती हूँ, फिर समझाती हूँ, ज़्यादा समझ में आएगा। आप देखो shoulder down formula, formula full shoulder बटे बारह, यानी कि हमको जितना भी शोल्डर है उसको हम बारह से भाग कर देंगे तो जितना भी निकल के आएगा उतना ही हमें शोल्डर डाउन करना है, ठीक है। तो जैसे कि एग्जाम्पल आपको मैं दिखा देती हूँ, मान लो आपको शोल्डर पंद्रह इंच है, ठीक है। पंद्रह इंच का आप क्या करोगे, यहाँ पे पंद्रह इंच पर बारह से भाग करोगे, ठीक है। यहाँ से हमने बारह का भाग किया पंद्रह में, तो हमारा यहाँ पे कितना आएगा वन पॉइंट टू फाइव, है ना। तो इस तरह से ये हमारा निकल के आया। तो अब हमें इतना ही यहाँ पे डाउन करना होगा अपना शोल्डर। अगर आपका मान लो यहाँ पे शोल्डर है बारह इंच, ठीक है, शोल्डर बारह इंच है तो बारह इंच को हम बारह से भाग करेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आएगा निकल के एक इंच आएगा। तो यहाँ पे हमको एक इंच डाउन करना होगा। तो ऐसा नहीं है कि मैंने यहाँ पे मेरा शोल्डर पंद्रह है तो आपका भी होगा, आपका पंद्रह हो सकता है, तेरह हो सकता है, बारह हो सकता है, चौदह इंच हो सकता है, कितना भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपना measurement निकालना है और फिर उसमें बारह से भाग करना है, जितना निकल के आएगा वहाँ पे आप उतना ही डाउन करोगे। तो देखो यहाँ पे हमें पंद्रह शोल्डर है जैसे, तो हमें यहाँ पे one point two five inch shoulder down करना होगा, ठीक है।
अगर आपका शोल्डर बारह इंच है तो हमें यहाँ पे एक इंच शोल्डर अपना डाउन करना होगा। तो अब हम यहाँ पे बता देते हैं, अगर आपका शोल्डर एक इंच है तो सिंपल सा जैसे आप blouse कट करते हो, आर्म होल का निशान लगाते हो, सेम ऐसे ही आपको कटिंग करनी है। बस इधर साइड से आपको इधर से डाउन कर, कर रहे हो या फिर इधर से डाउन कर रहे हो तो आपको यहाँ पे एक इंच सिंपल ऐसे ही ले लेना है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे पंद्रह इंच शोल्डर है आपका तो यहाँ पे आपको one point two five inch shoulder down करना है। तो फिर आप क्या करोगे, पहले आपको यहाँ पे शोल्डर डाउन कर लेना है। इसके बाद गला आपका गला आपका इतना ही रहेगा जितना आपको गले का निशान ऊपर से ही लगाना है, लेकिन शोल्डर डाउन करने के बाद फिर आर्म होल लेना है यहाँ पे, ठीक है। आर्म होल का निशान फिर हम नीचे की साइड को लगाएंगे। अगर आप सीधे ऊपर से निशान लगा रहे हो, मान लो ये आपका साढ़े छः इंच है आर्म होल, यहाँ पे नीचे की साइड को आपने साढ़े छः इंच लिया तो फिर यहाँ पे आपका two one point two five inch तो ऊपर कट जाएगा ना, तो फिर हमारा यहाँ पे आर्म होल कम हो जाएगा, यानी कि फिर टाइट हो जाएगा जिनका भी blouse बना रहे हैं। इसलिए हमको क्या करना है, यहाँ से अपना इंची टेप रखने के बाद शोल्डर डाउन करने के बाद यहाँ से आपको आर्म होल लेना है, ठीक है। तो इस तरह से हमें अपना शोल्डर डाउन करना होता है और ये है हमारा शोल्डर डाउन करने का फॉर्मूला। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। जहाँ पे भी समझ में नहीं आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं आप लोगों को कमेंट में या फिर अगली वीडियो में बता दूंगी जो भी आपको डाउट है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आप लोगों को पता है मैं सिलाई से जुड़ी हुई हर एक चीज़ छोटी छोटी बता रही हूँ। और अगर आपने कभी भी सिलाई सीखा नहीं है, कहीं पे भी नहीं सीखा है और आप सीखना चाहते हो तो मेरे चैनल पे रह के मैंने जितनी वीडियोस डाली है अगर आप सारी वीडियोस देख लोगे तो आपको बहुत ही आसानी से सिलाई आ जाएगी। आपको कहीं भी सेंटर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर बैठे सिलाई सीख सकोगे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आज से ही सिलाई करना शुरू कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।